फ्रेंड्स, पहले यार कोई भी कंपनी हुआ करती थी, वो कोई भी मॉडल नया लॉन्च करती थी तो मार्केट के अंदर एटलीस्ट वो जो मॉडल होता था यार वो कोई पाँच साल, सात साल, आठ साल तक वो मार्केट में रहता था। ये नहीं होता था कि बहुत ही ज़्यादा जल्दी कंपनी उस मॉडल को बंद कर दे और कोई ना कोई नया मॉडल निकाल दे, ऐसा पहले कभी भी नहीं होता था, आप सब जानते होंगे। बट आज की जो सी कंडीशन है या जो कंपनीज हैं उनकी हरकतें मैं तो बोलूँगा ये हैं जो कि हर साल एक इन्होंने नया मॉडल लॉन्च करना ही करना है, चाहे उसके अंदर फ़र्क हो ना हो तब भी इन्होंने उसे बदल देना है। ये चीज़ जो है वो मेरी तो देखिए समझ से है बाहर कि ऐसा क्यों करती हैं। या तो आप उसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स दे रहे हो, बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क डाल रहे हो उसके हार्डवेयर के अंदर, अगर फ़र्क आ रहा है, कुछ आ रहा है, तो देखिए समझ में आता है कि पहले वाले मॉडल को बंद कर कर अपग्रेड वर्जन एक निकाला गया है। कुछ चेंजेस जो से हैं वो करती है कंपनी, बट वो चेंजेस कुछ इस तरीके के होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा नेसेसरी नहीं होते हैं हमारे लिए, उनका जो यूज़ है वो हमारे लिए नहीं होता है। तो यार ये जो आज की वीडियो है वो यही इसी के ऊपर है कि एक सेट अगर मान लेते हैं हम दो तीन साल पहले वाला मॉडल जो सा कंपनी ने लॉन्च किया था वो है, और एक जो लेटेस्ट वर्जन उसी का, उसी सीरीज का चल रहा है, तो उनके बीच में क्या फ़र्क है, क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं मिस हैं जिसकी हमें ज़रूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है, क्योंकि देखिए कॉस्ट के अंदर काफ़ी फ़र्क आता है। और एक बात यहाँ मैं और कहना चाहूँगा आपसे कि एक्चुअल में ये जो वीडियो है वो बन किस लिए रही है, पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा। मेरे पास में डेनन के एक्स तेरह सौ मॉडल आपने सुना होगा कि पहले जो आई थिंक 2017 में शायद आया था ये मॉडल, तो वो मॉडल मुझे कंपनी की तरफ से ही पाँच पीस जो हैं उसके मिले हैं, वो डब्बा पैक नए पीस ही आए हैं वो। और अभी जो सा है वो 1600 मॉडल जो सा है वो अभी रनिंग मॉडल जो है वो 1600 है। तो ये 1300 जो है इसे परचेज़ करने से पहले मैंने एक बारी डिफरेंस देखा इन दोनों के अंदर कि 1600 और 1300 में हमें किस किस चीज़ का फ़र्क आता है, तो वो सब कुछ देखने के बाद ही मैंने इनको मंगवाया। तो अभी ये चीज़ जो सी है यार, जो भी फ़र्क है इसके अंदर वो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहता था, तो इस वजह से मैं ये वाली वीडियो जो सी है बना रहा हूँ यार। तो इसके अंदर देखो पहले तो हम 1300 को भी देखेंगे एक बारी कि उसकी एक अनबॉक्सिंग कह सकते हैं हम कि चलिए एक अनबॉक्स कर लेंगे उसको, उसके बाद में जो भी हमें डिफरेंस मिल रहा है उसके अंदर में एक बार उसकी तरफ भी ज़रूर ध्यान देंगे। वीडियो हो सकता है फ्रेंड थोड़ी सी लंबी बनेगी, मगर आप अगर जानना चाहते हैं तो पूरा देखेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा आपसे, वरना आप फिर कमेंट बॉक्स में आके वही चीज़ें मुझसे दोबारा से पूछोगे जो सी मैं वीडियो में बता चुका होता हूँ। तो चलिए पहले हम 1300 मॉडल की अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं उसमें क्या मिल रहा है क्या नहीं मिलता है हमें। उसके बाद में हम इसे कंपेयर करेंगे एक्स सोलह सौ के साथ में। तो आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे मैं एक ही बात कहूँगा, अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
सब्सक्राइब करें ऑडियो गुरुजी चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं ऑडियो गुरुजी, और ऑडियो गुरुजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले अनबॉक्सिंग वाला पार्ट जो है वो क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद में आगे बात करनी शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे ओपन करने से पहले यानी कि अनबॉक्स करने से पहले एक नज़र मारते हैं हमेशा की तरह इसके बॉक्स के ऊपर। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ हमें डेनन लिखा हुआ है, ये मॉडल नंबर है, उसके नीचे हमें दिया गया है 7.2 channel full 4K ultra HD AV receiver with Bluetooth and WiFi. बस इतना लिखा है ऊपर की तरफ। यहाँ देखते हैं हम तो ये छोटा-छोटा सा बहुत कुछ लिखा है इसे, जो कि नज़र भी नहीं आ रहा। यहाँ इसके कुछ फीचर्स और इसके जो फॉर्मेट है वो दिए गए हैं। तो इधर देखोगे तो इस फिर से कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन बताई गई है, तो एक नज़र में यहाँ भी मारते हैं अगर, तो 145 वाट मैक्सिमम आउटपुट पर चैनल इसमें हमें दी गई है। Dolby Atmos and D T S X को सपोर्ट करता है, फुल 4K सपोर्ट करता है। 6 हमें इसमें एच डी एम आई इनपुट दिए गए हैं, एक हमें इसमें आउटपुट दिया गया है। वाईफाई और Bluetooth इनबिल्ट दिया गया है। AirPlay, VTune, Spotify, connect, Audyssey, multimedia, X T with dynamic volume, dynamic equalizer, free remote app for I O S, Android and Kindle Fire. तो यहाँ पर हमें सिर्फ यही दिया गया है। चलिए अभी इसको ओपन भी कर लेते हैं और बढ़ते हैं आगे की तरफ की, और हमें इसमें क्या-क्या मिलता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख रहे हैं सबसे पहले हमें ए एम और एफ एम के लिए एंटीना दिया गया है। एक हमें इसका रिमोट दिया जाता है जो कि हमेशा ही मिलता है। यहाँ पर हमें कुछ डेनन की तरफ से लव लेटर मिल जाते हैं, और साथ में हमें ओडिसी कैलिब्रेशन करने के लिए, माइक को स्टैंड करने के लिए ये एक स्टैंड मिल जाता है गत्ते का। एक हमें यहाँ पर ओडिसी कैलिब्रेशन माइक मिल जाता है डेनन का, ये आप देख सकते हैं। तो फ़िलहाल इसे भी हम साइड पे रखेंगे अभी, क्योंकि अभी हमारा इसका कोई काम है नहीं हमारा। तो चले जाओ अंदर आप और इसको बंद कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, मेन जो है वो तो यहीं पर ही है सब कुछ, तो इसको पहले हटाते हैं यहाँ से।
तो फ्रेंड्स ये हमें ऐसे सेट मिल जाता है, तो मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ एक बार। तो फ्रेंड्स ये है हमारा Denon 1300 नंबर, जिसकी लुक अगर हम कंपेयर करते हैं 1600 नंबर से, जो कि अभी लेटेस्ट आ रहा है, तो थोड़ा सा हमें लुक के अंदर भी फ़र्क मिलता है। तो एक बार बात करते हैं इसके बटन्स और सेटिंग्स की। तो यहाँ पर हमें कुछ फंक्शंस दिए गए हैं जो कि हम रिमोट से भी उसे यूज़ कर सकते हैं, बट आप अगर मैनुअली करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पर हमें एक एच डी एम आई पोर्ट दिया गया है, ये फोर के का है, ये भी फोर के को सपोर्ट करता है ये। यहाँ हमें यू एस बी मिल जाती है। ये हमारा सेटअप माइक के लिए, कैलिब्रेशन माइक के लिए हमें एक स्लॉट दिया गया है। यहाँ पर हमें मास्टर वॉल्यूम दिया गया है। ये हमारा जो सा ये जॉक दिया गया है, ये सिलेक्शन के लिए दिया है, सोर्स को सिलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ तो कुछ और नहीं है, तो एक बार पीछे भी चलते हैं, देख लेते हैं इसे। तो फ्रेंड बैक साइड पे अगर आप देखेंगे तो हमें यहाँ पर एंटीनाज दिए गए हैं दो, एक हमारा Bluetooth के लिए है और एक हमारा वाईफाई के लिए दिया गया है। और पावर कोड डिटैचेबल है, आप पावर कोड को अलग से अपने लंबी लगनी है छोटी लगनी है उस हिसाब से आप चेंज भी करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पर हमें सभी टर्मिनल्स दिए गए हैं। टर्मिनल्स में हमें यहाँ फ्रंट राइट है, फ्रंट लेफ्ट है, सेंटर है, सराउंड राइट है, सराउंड लेफ्ट है, सराउंड बैक है और यहाँ पर भी हमें सराउंड बैक मिलता है। अभी अगर आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि एटमॉस के लिए कहाँ है, तो उसका जो आंसर है वो आपको मिलेगा इससे अगली वीडियो के अंदर। ये हमें एच डी एम आई दिए गए हैं, जो कि ये, ये एक हमें आउट दी गई है जो कि ए आर सी को और फोर के को H D C P two point two support करती है। लैन अगर आप लगाना चाहें तो लैन के लिए भी आपको ऑप्शन दिया गया है। अगर आप वाईफाई से कनेक्ट करना चाहते हैं वाईफाई से कर लीजिए, लैन से करना चाहते हैं लैन से कर सकते हैं आप। यहाँ पर हमें ऑप्टिकल इन दिए गए हैं दो, दो हमें सबवूफर प्री आउट के लिए स्लॉट्स दिए गए हैं और ऑडियो के लिए इनपुट जो है हमें दो मिल जाते हैं यहाँ पर। तो यही है इसके अंदर, और तो कुछ ऐसा नहीं है बताने वाला। तो अभी हम एक बार इसकी स्पेसिफिकेशन देखते हैं पहले। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए लेफ्ट में हमें दिया गया है Denon A V R X तेरह सौ और राइट में हमें दिया गया है एक्स सोलह सौ एच। तो अभी इनके डिफरेंस की अगर बात करते हैं तो देखते हैं आगे चलकर कि क्या हमें इसमें फ़र्क मिलता है। तो हाईलाइट्स देखिए सबसे पहले हमें दिए गए हैं इसमें, जो 1300 है वो हमारा 7.2 चैनल ए वी आर है और एज इट इज़ 1600 जो है वो भी हमारा 7.2 चैनल ही है। 80 वॉट 1300 देता है और 80 वॉट ही हमें 1600 भी देता है। फ्रिक्वेंसी अगर देखेंगे तो दोनों की बिल्कुल सेम दी गई है, कोई फ़र्क नहीं है। अगर बात करते हैं फॉर्मेट्स की तो इसमें हमें Dolby Atmos D T S X compatibility दी गई है।
और 1600 के अंदर Dolby Atmos D T S X compatibility हमें मिलती है, यानी कि दोनों ही ये ये सेम है, इसमें कोई फ़र्क नहीं किया हुआ है। आगे देख रहे हैं आप फ्रेंड्स 1300 में हमें एच डी आर टेन दिया गया है, डॉल्बी विजन दिया गया है और फोर के पास थ्रो भी हमें इसमें दिया गया है। 1600 के अंदर भी एज इट इज़ यही चीज़ हमें मिल रही है अगर आप देखेंगे तो। एयर प्ले की बात कर रहे हैं तो दोनों में एयर प्ले दिया गया है। एक यहाँ पर जो फ़र्क आ गया है वो आ गया है हियोस का, कि 1300 जो है उसमें हियोस नहीं है और 1600 के अंदर एक हियोस का ऑप्शन एक्स्ट्रा आ गया है। इंटरनेट दिया है, वाईफाई है, Bluetooth है, दोनों के अंदर ही है, तो दोनों सेम है बिल्कुल ही। यूएसबी इनपुट हमें दोनों में मिलता है, मगर 1600 जो सा है उसमें हमें फ़ोनो इनपुट मिल जाता है, 1300 में हमें फ़ोनो इनपुट नहीं मिलता है। अगर आप टर्न टेबल यूज़ करना चाहते हैं तो इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान आपको देना पड़ेगा। अगर ऑल ओवर बात करते हैं तो मुझे अभी तक ऐसा कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ इसके अंदर कि जिसकी वजह से हम ये कहें कि भैया 1300 जो है वो ठीक नहीं है और 1600 जो है वो ज़्यादा बेटर है। तो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, इनका अभी देखिए यहाँ पर हमें म्यूज़िक प्लेबैक वाया यूएसबी के बारे में दिया गया है। तो जो हमारा 1300 है वो M P three, V M A A C, Apple lossless, wave, FLAC, A D F F and D S D formats को यूएसबी के थ्रू प्ले करता है। जो 1600 है वो एज इट सभी फॉर्मेट्स को वो भी सपोर्ट करता है। यहाँ पर देखिए सिर्फ हमें ए आई एफ एफ नहीं मिलता है, 1300 के अंदर वो दिया गया है और 1600 के अंदर वो नहीं दिया गया है। अगला पॉइंट जो सा है वो आ जाता है हमारा high resolution audio format via USB, यानी कि आप यूएसबी से हाई रेजोल्यूशन फॉर्मेट प्ले कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो इसमें 1300 में Apple lossless, wave, FLAC, A A I F F, D S D मिल जाता है हमें। 1600 के अंदर एप्पल लूजलेस फाइल्स प्ले होती हैं, वेव होती है, फ्लैक होती है, डी एस डी होती है। एज इट इज़ यहाँ पर भी ए आई एफ एफ फॉर्मेट जो है वो यूएसबी के थ्रू प्ले नहीं करता है। तो 1300 के अंदर ये ज़्यादा एक ऑप्शन दिया गया है और उसमें कम है। तो आगे चलते हैं और फ़र्क की बात अगर करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमें डॉल्बी एटमॉस हाई वर्चुअलाइजेशन जो है वो 1300 में नहीं मिलती, 1600 में हमें मिलती है। D T S virtual X हमें 1300 में नहीं मिलता है और 1600 में हमें वो मिल जाता है। हियोस का ऑप्शन जो है वो भी मैं पहले आपको वैसे बता चुका हूँ कि 1300 में हमें नहीं मिलता है। एलेक्सा की बात करते हैं या फिर गूगल असिस्टेंस की बात करते हैं अगर हम, तो 1600 जो है वो वॉइस कमांड सपोर्ट करता है बट 1300 नहीं करता है। एयरप्ले के अंदर दोनों ही काम करते हैं, सिर्फ डेनन 1600 के अंदर एयरप्ले 2 का भी सपोर्ट हमें मिल जाता है। Bluetooth कनेक्टिविटी की अगर बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ हेडफोन ट्रांसमिशन के लिए, तो आपको 1600 के अंदर ये फीचर मिलता है मगर 1300 के अंदर ये नहीं मिलेगा। इनहेंस ऑडियो रिटर्न चैनल की बात करें अगर, यानी कि ई ए आर सी, तो 1600 के अंदर ई ए आर सी मिल जाएगी आपको बट 1300 के अंदर नहीं मिलेगी। H D C P version की बात अगर करते हैं तो एक पॉइंट कम में चला जाता है हमारा, 1300 जो है वो 2.2 है, जो 1600 है हमारा वो 2.3 है।
इनपुट के बारे में मैं आपको वैसे बता ही चुका हूँ पहले भी। रिमोट हमें दोनों में सेम दिया गया है, टीडल, डीजर एंड नेपस्टर, ये तीनों जो से हैं ये हमें 1600 में तो मिल जाते हैं एंड 1300 के अंदर हमें ये नहीं मिलते हैं। वाईफाई स्टैंडर्ड की बात करें तो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है। और अगर न्यूअर Bluetooth वर्जन की बात करते हैं तो 1600 में हमें 4.1 वर्जन दिया गया, जो कि ये भी पुराना हो चुका है, वैसे इससे ऊपर के अभी आ चुके हैं वर्जन। यहाँ पर Bluetooth में हमें, Bluetooth वर्जन में हमें 1300 पर 2.1 प्लस EDR का ऑप्शन दिया गया है। ये भी कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। आगे देखेंगे तो डॉल्बी एटमॉस के लिए सेम फीचर्स दिए गए हैं, जो चैनल कॉन्फ़िगरेशन है बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है। डी टी एस एक्स भी बिल्कुल सेम है। D T S X natural जो है वो दोनों में आपको मिलता है और एज इट इज़ है। यू एस बी के थ्रू अगर आप प्ले करते हैं तो टू चैनल इनपुट हमें मिलती है दोनों में ही। D T S dialogue control हमें दोनों में मिल जाता है। ओडिसी डायनेमिक इक्वलाइज़र हमें दोनों में मिलता है। ओडिसी डायनेमिक वॉल्यूम हमें दोनों में दिया गया है। एच डी आर टेन भी हमें दोनों में दिया गया है और डॉल्बी विज़न भी हमें दोनों में सपोर्ट करता है। और पास थ्रू की बात करो तो पास थ्रू दोनों में होता है, फोर के और एट के वीडियो पास थ्रू की अगर बात करते हैं तो फोर के को दोनों ही सपोर्ट करते हैं, सेम वर्जन है, सेम हर्ट्स पर, मगर एट के जो है वो ये दोनों ही सपोर्ट नहीं करते हैं। और डी एल एन ए की बात करें तो दोनों इसे सपोर्ट करते हैं, इंटरनेट भी सपोर्ट करते हैं, वाईफाई दोनों में दिया गया है, Bluetooth दोनों सपोर्ट करते हैं। एच डी सी पी वर्जन की बात करते हैं तो ये पहले एक बार आ चुका है वैसे कि 2.2 हमारा 1300 में दिया गया है और 2.3 जो है वो हमें 1600 में मिलता है। यूएसबी की ऑप्शन की बात करो तो दोनों में हमें यूएसबी मिल जाती है, मगर अंदर जो यूएसबी है वो सिर्फ फ्लैश ड्राइव को चलाने के लिए दी गई है। हालांकि जो सी 1300 के अंदर हमें यूएसबी मिलती है वो आईपॉड या आईफोन को भी सपोर्ट करती है। कंपोजिट वीडियो इनपुट की बात करते हैं तो दोनों में दो दो दिए गए हैं। जोन की बात करते हैं तो दोनों में दो दो दिए गए हैं। एनालॉग ट्यूनर की बात करते हैं तो एग्जैक्टली दोनों में सेम है। इंटरनेट रेडियो की बात करें तो ये भी सेम है। पेंडोरा, स्पॉटिफाई सीरीज को दोनों ही मॉडल्स सपोर्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी इसकी देखिए स्पेसिफिकेशन दोनों की, तो इसके बीच में क्या क्या फ़र्क है वो आपको पता लग ही गया। अगर बात करते हैं मेजर डिफरेंस के बारे में तो कुछ ही पॉइंट ऐसे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फ़र्क महसूस कराते हैं इसके अंदर। हमें एक तो फ़ोनों का इनपुट जो है वो नहीं मिलता, तो ये भी कुछ लोगों के लिए वीक पॉइंट हो सकता है अगर वो टर्न टेबल यूज़ करना चाहते हैं। बाकी अगर बात करते हैं फॉर्मेट्स की तो फॉर्मेट्स जो से हैं ऑडियो के तो एटलीस्ट सभी फॉर्मेट दोनों में सेम है। हालांकि जो 1300 है उसके अंदर एक फॉर्मेट ज़्यादा ही मिलता है हमें। और इसके अलावा बात करते हैं एचडीएमआई की, तो उसमें हमें ई ए आर सी नहीं मिलता है, ए आर सी मिलता है। 1600 के अंदर हमें ई आर सी भी मिल जाता है, तो ये भी एक थोड़ा सा फ़र्क है इसके अंदर में। और इससे बाद में देखिए वाटेज भी सेम है, बाकी सब कुछ कनेक्टिविटी जो है वो भी सेम है।
जो स्लॉट्स हमें कनेक्टिविटी के लिए दिए गए हैं वो भी सभी सेम है इसके अंदर। तेरह सौ के अंदर हियोस नहीं दिया गया है, उसमें दिया गया तो ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मतलब कि देखिए आपने सभी फ़र्क जो से वो देख लिए हैं। अब ये डिपेंड करता है इसे लेने वाले के ऊपर कि जो फ़र्क इसके अंदर आ रहा है, जो चीज़ हमें 1600 में मिल रही है बट वो हमें 1300 में अगर नहीं मिल रही है तो वो चीज़ हमारे लिए ज़रूरी है भी कि नहीं। तो ये डिफरेंस जो सा है इसी के लिए मैं वीडियो ये वाली बनाई है, क्योंकि प्राइस के अंदर सीधा सीधा दोस्तों दस हज़ार रुपये का फ़र्क आता है इसके अंदर। अगर आप डेनन 1600 लेते हैं तो वो आपको 45,000 का पड़ता है, अगर आप 1300 लेते हैं तो वो आपको 35,000 का पड़ता है। तो दस हज़ार कम नहीं होते हैं अगर हमें एक जैसी दोनों चीज़ें मिल रही हों। और अब आप लोगों की क्या राय है इस वीडियो के बारे में, ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स के अंदर कि आपको इससे फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, तो मैं उसी तरीके से आगे भी चलूँगा। तो इस वीडियो के अंदर तो यार देखिए यही था, तो कंपैरिजन मैं आपको बताना चाहता था, मैंने आपको बता दिया है। अभी मैं इंतज़ार करूंगा आपके डिसीजन का कि आपको क्या लगता है कि हमें पुराना वाला मॉडल ले लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जो भी आपकी राय है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को दबा देना। बाकी वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा वो मेरे लिए। तो इस वीडियो के अंदर तो यही था। बाकी जाते जाते आपसे सिर्फ यार एक ही बात कहूँगा, हमेशा की तरह आप स्वस्थ रहो और मस्त रहो। तो चलिए फिर मिलूंगा आपसे किसी नई वीडियो के अंदर। अभी के लिए इजाज़त चाहूँगा आपसे दोस्तों, जय हिंद।